शोपिया रेप केस में जूटी मेडिकल रिपोर्ट लिखने वाले दो डॉक्टरों को जम्मू कश्मीर प्रशासन ने बर्खास्त कर दिया है दोनों डॉक्टरों पर पाकिस्तान के कहने पर पोस्ट माटम रिपोर्ट में जानकरी बदलने का आरोप था ताकि घाटी में हिंसा भढ़काई जा सके और सेना को टार्गेट किया जा सके पोस्ट माटम रिपोर्ट में दोनों के साथ रेप का दावा किया था रेप का आरोप सेना के जवानो पर लगा था उस वक्त इस रिपोर्ट के चलते कश्मीर में हिंसा भढ़की थी और 42 दिन तक घाटी बंद रही थी इस केस में सीबी आई ने 14 दिसंबर 2009 को जम्मो कश्मिर हाई कोट में चार्जशिट पेश की थी इसमें डॉक्टर बिलाल एहमद और डॉक्टर निगत शाहिन चिल्लू के साथी 13 अन्य लोगों पर सबूत से 6 छाड के सबूत मिले थे सेना के जवानों पर लगाए गए आरोप जूटे निकले थे 30 माई 2009 को शोप्या में आसिया और निलोफर के शव राम्बियारा नदी में मिले थे इनकी मोत पानी में डुबने से हुई थी लेकिन इनकी मोत को रेप और हत्या बनाने की साजिश रची गई जम्मो कश्मीर में उस वक्त उमर अब्दुल्ला की सरकार थी जवानों पर रेप और हत्या के आरोप लगने के बाद महीने भर तक प्रदशन चला दबाव बढ़ने पर पुलिस ने साथ जून 2009 को बलातकार और हत्या की दाराओं के तहद एफायर दर्ज की राज्य सरकार ने भी रिटायर जज़ की अध्यक्षता में जाच समीती बनाई इस आयोप की रिपोर्ट में पुलिस पर सबुत मिटाने का आरोप था जिसके अधार पर सरकार ने शोपिया के ततकालिन एसपी और डिप्टी समय चार पुलिस अधिकारियों को सस्पेंट कर दिया लेकिन घाटी में प्रदशन जारी रहा जिसके कारण केस सीबी आई को सोपा गया दिसंबर 2009 में सीबी आई ने 66 पेच की रिपोर्ट जम्मू कश्मीर हाई कोट में पेश की इसमें 13 लोग आरोपी थे आसिया निलोफर के कुल 3 पोस्ट माटम हुए पहली टीम में डॉक्टर बिलाल और दूसरी टीम में डॉक्टर चिल्लू शामिल थी डॉक्टर चिल्लू ने अपना वजाइनल सेंपल आसिया का बता कर रिपोर्ट में रेफ होना लिखा था सीबी आई ने एम्स के डॉक्टर्स डॉक्टर टीडी डोग्रा और डॉक्टर अनुपमा रेना की टीम से शवों को कवर से निकलवा कर जाच करवाई दोनों के फेपडों में वही डाइटम मिले जो उस शेतर में मौझूद थे जहां शवों पाए गए थे इतना ही नहीं आसिया के शवों में हाइमन भी मौझूद थी सीबी आई ने साक्षिगरने के आरुप में छे डॉक्टरों, पांच वकीलों और मौत महिला के भाई समेद दो नागरिकों के खिलाफ चार्च शिट दायर की थी वकीलों ने ही इन दो लोगों को गवा बनने पर मजबूर किया था इसके बाद 47 दिन तक हिरासत में रखे जवानों को छोड़ा गया था जब मुकश्मिर प्रशासन के एक अधिकारी ने बताया कि डॉक्टरों का मकसद आर्मी के जवानों पर रेप और हत्या का जूटा आरूप लगा कर लोगों को उनके खिलाफ भड़काना था जाश में ये भी सामने आया है कि ततकालिन उमर अब्दुल्ला सरकार के एक सीनियर ओफिसर को इन चीजों के बारे में जान करी थी लेकिन सच्चाई दबा दी गई थी इसी के साथ बने रही है एशेले सुट्या के साथ धाने बाद